Hello friends, tricks for all students में आप सभी का स्वागत है। आज हम m.laxmikant Indian polity का chp-2 discuss करने जा रहे हैं, samvidhan ka nirman। मेरा मेन फोकस इस video में आपको ये चैप्टर पूरा समझाना है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिए और इस चैप्टर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको नेक्स्ट वीडियोस में मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला टॉपिक है संविधान सभा की मांग। तो संविधान सभा की मांग किस तरह हुई? क्या हुआ कि जितने भी नेता थे वो आज़ादी के लिए आंदोलन कर रहे थे, बट कुछ नेता उनमें से ऐसे भी थे जो ये सोच रहे थे कि आज़ादी के बाद भारत का क्या होगा, आज़ादी के बाद भारत को कैसे नियंत्रित किया जाएगा। इसके लिए कुछ नेता नेताओं ने विचार रखा कि सभी देशों के पास अपना एक संविधान है जिससे कि सभी देश अपने आप को नियंत्रित करते हैं, उसी तरह भारत के पास भी अपना एक संविधान होना चाहिए। तो उस संविधान के निर्माण के लिए भारत की भारत की एक संविधान सभा होनी चाहिए, जिसका विचार सबसे पहले एम एन रॉय ने 1934 में रखा कि भारत के संविधान के निर्माण के लिए एक संविधान सभा होनी चाहिए। अब इसी के चलते 1935 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार आधिकारिक रूप से संविधान सभा के गठन की मांग की। अब पूरी कांग्रेस पार्टी ने आधिकारिक रूप से संविधान सभा की गठन की मांग की। अब इसी के चलते बाद में 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने घोषणा की कि संविधान सभा का जो गठन होगा वो वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव के जरिए होगा। मतलब जो संविधान सभा के सदस्य चुने जाएंगे वो जनता के द्वारा चुनाव के जरिए चुने जाएंगे। अब इस मांग को ब्रिटिशों ने आधिकारिक रूप से या सैद्धांतिक रूप से मान लिया और इसको अगस्त प्रस्ताव कहा गया, 1940 का अगस्त प्रस्ताव कहा गया। अब बात करते हैं 1942 में क्रिप्स मिशन। इसने कुछ प्रस्ताव सामने रखा सभी पार्टियों के सामने, बट उन सभी पार्टियों ने इसके प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया, स्पेशली मुस्लिम लीग ने। क्रिप्स मिशन ने जो भी प्रस्ताव सामने रखे उनको सभी पार्टियों ने अस्वीकार कर दिया, जिसके कारण ये असफल रहा। अब इसके बाद संविधान के निर्माण के लिए एक कैबिनेट मिशन भारत भेजा गया। मार्च 1946 में ये भारत पहुंच गया। इसने अपनी योजना प्रस्तुत की और इसकी योजना को सभी दलों ने स्वीकार कर लिया और इस योजना के तहत संविधान सभा का गठन हुआ। तो चलो अब डिस्कस करते हैं अपना दूसरा टॉपिक, संविधान सभा का गठन। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इसको ध्यान से सुनिए। तो संविधान सभा का गठन जो था वो नवंबर 1946 में हो गया था, बट इससे पहले हमें ये जानना है कि किन योजनाओं के तहत संविधान सभा का गठन हुआ था। तो वो कैबिनेट मिशन की कुछ योजनाएं थीं जो इस प्रकार हैं। पहली योज-, विशेषता है संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या 389 होनी थी। मतलब कैबिनेट मिशन की योजना के तहत जो सदस्य संख्या निश्चित की गई थी वो थी 389, और 389 में से दो सौ छियानवे जो सीटें थी वो ब्रिटिश प्रांत को दी गई थी और तिरानवे सीटें देसी रियासतों के लिए दी गई थी। अब जो ब्रिटिश प्रांत, ब्रिटिश भारत है, उसमें उसकी जो दो सौ छियानवे सीटें हैं, उनमें से दो सौ बयानवे सीटें ग्यारह प्रांतों और चार सीटें मुख्य आयुक्तों से चुनी जानी थी। प्रांत वो थे जहाँ पर गवर्नरों का शासन था और मुख्य आयुक्तों के प्रांत वो थे जहाँ पे मुख्य आयुक्त अधिकारी होता था। और ब्रिटिश भारत का मतलब है वे क्षेत्र जो ब्रिटिशों के या अंग्रेज़ों के अधीन थे, पूरी तरह अधीन थे, जहाँ पर उनका प्रत्यक्ष नियंत्रण था, डायरेक्टली नियंत्रण था उनका। बट देसी रियासत वो थी जहाँ पर राजा महाराजा राज करते थे, बट उन्होंने अंग्रेज़ों की अधीनता को स्वीकार किया था। तो अब हमारी दूसरी विशेषता है जनसंख्या के अनुपात में सीटों का बंटवारा। ठीक है, जनसंख्या के अनुपात में सीटों का बंटवारा किया गया था। जिस राज्य की जितनी जनसंख्या थी, जिस प्रांत की जितनी जनसंख्या थी, उसको उतनी सीटें दी गई थी। मोटे तौर पर दस लाख पर एक सीट, मतलब दस लाख जनसंख्या पर एक सीट प्रोवाइड की गई थी या दी गई थी। थर्ड है हमारा, तीसरा पॉइंट है, प्रांतों में तीन प्रमुख समुदायों की जनसंख्या के अनुपात में सीटों का बंटवारा किया गया था। अब जनसंख्या के अनुपात में तो सीटें बांटी गई थी, पर प्रत्येक प्रांत में प्रमुख तीन समुदाय थे। उन तीन समुदायों की जनसंख्या के आधार पर उनमें सीटें, उनको सीटें दी गई थी। ये तीन समुदाय थे मुस्लिम, सिख और सामान्य। सामान्य में हिंदू वगैरह आते हैं, बौद्ध, हिंदू, ठीक है, ये सब थे। तो इन तीनों समुदायों के बीच सीटों का बंटवारा किया गया था उनकी जनसंख्या के आधार पर। जैसे कि मान लो अगर हिंदुओं की संख्या पचास लाख है तो उनको पाँच सीट, मुस्लिमों की संख्या बीस लाख है तो उनको दो सीट, और सिखों की संख्या दस लाख है तो उनको एक सीट प्रोवाइड की गई थी। अब जो ये सीटें दी गई थी उनका चुनाव कैसे होना था? उनके प्रतिनिधियों का चुनाव जनता के द्वारा नहीं होना था, उनके उनके प्रतिनिधियों का चुनाव जो था वो प्रांतीय असेंबली के द्वारा किया जाना था। और प्रांतीय असेंबली में कौन करता उनका चुनाव? उस समुदाय के सदस्य। जैसे कि जो हिंदुओं, जो हिंदू उम्मीदवार होंगे, जो हिंदुओं के प्रतिनिधि थे, उनका चुनाव प्रांतीय असेंबली में जो हिंदू समुदाय के लोग थे उन्होंने किया। प्रांतीय असेंबली में जो मुस्लिम समुदाय के लोग थे उन्होंने अपने प्रतिनिधियों का चुनाव किया। और जो ये चुनाव हुआ था वो एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से हुआ था। एकल संक्रमणीय मत को मैं अच्छे से डिस्कस करूँगा राष्ट्रपति वाले चैप्टर में। अब बात करते हैं कि जो देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे उनका चुनाव कौन करेगा। तो जो देसी रियासतों के प्रतिनिधि थे उनका चुनाव जो रियासत के प्रमुख होते थे, जैसे कि राजा वगैरह, उनको करना था। तो इस योजना के अंतर्गत संविधान सभा का गठन हो गया था।
अब हम बात करते हैं कि चुनाव कब हुए थे। तो चुनाव तो जुलाई अगस्त में हुए थे। जुलाई अगस्त 1946 में संविधान सभा के सदस्यों के लिए चुनाव हुए थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को 208 सीटें मिली या 208 सदस्य उसके चुने गए। मुस्लिम लीग के सदस्य तिहत्तर सदस्य चुने गए और जो छोटे समूह व स्वतंत्र सदस्य थे, स्वतंत्र मतलब जो अकेले उम्मीदवार लड़ रहे थे, उनको उनकी पंद्रह सीटें थीं, ठीक है। और आप देख सकते हो कि चुनाव हुए थे जुलाई अगस्त में और जो संविधान सभा का गठन था वो हुआ था नवंबर 1946 में। अब हम बात करते हैं कि क्या हुआ कि जो पूरी सीटें थी, सारी सीटें तो भर नहीं पाई, उनमें से तिरानवे सीटें भर नहीं पाई क्योंकि रियासतों ने स्वयं को संविधान सभा से दूर रखा था। क्योंकि रियासतों ने अपना बहिष्कार किया था संविधान सभा का कि हम संविधान सभा, संविधान सभा में शामिल नहीं होंगे, अब हम स्वतंत्र राज्य बनेंगे, इसलिए उनके उम्मीदवार या उनके प्रतिनिधि संविधान सभा में शामिल नहीं हुए थे। अब हमारा टॉपिक है संविधान सभा की कार्यप्रणाली, कि अब संविधान सभा ने अपना काम शुरू किया। कैसे शुरू किया? तो यहाँ देखिए, सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, ठीक है। 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई जब से उन्होंने अपना काम शुरू किया सभा ने। इसमें 211 सदस्यों ने हिस्सा लिया। अब 211 सदस्यों ने ही हिस्सा क्यों लिया? क्योंकि कई रियासतों ने, रियासतों के प्रतिनिधि शामिल नहीं हुए, उन्होंने अपने आप को संविधान सभा से दूर रखा। मुस्लिम लीग ने संविधान सभा का बहिष्कार किया क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान की मांग की, वो अपनी पाकिस्तान की मांग पर अड़े हुए थे और जब तक उनकी मांग पूरी नहीं होती तब तक उस सभा में शामिल नहीं होते। अब तो 211 सदस्यों ने हिस्सा लिया था और इसके एक अस्थायी अध्यक्ष चुने गए, जो सबसे वरिष्ठ सदस्य थे उस समय डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इनको सभा ने अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया। बाद में फिर कुछ समय बाद स्थायी अध्यक्ष चुना गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को और दो उपाध्यक्ष चुने गए सभा के। दो उपाध्यक्ष इस प्रकार हैं, डॉक्टर एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णामाचारी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संविधान सभा का एक स्थायी अध्यक्ष था और दो उपाध्यक्ष थे। उद्देश्य प्रस्ताव, ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रस्ताव है जिसको पंडित नेहरू ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत सभा में प्रस्तुत किया और 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से सभा ने इसको स्वीकार कर लिया। तो ये क्या था, इस पर एक नज़र देख लेते हैं। संवैधानिक संरचना और दर्शन, जो ये उद्देश्य प्रस्ताव था वो एक तरह से संविधान निर्माताओं के लिए मार्गदर्शक था। उसमें क्या किया गया था कि संवैधानिक संरचना कैसी होगी हमारे संविधान की, इसका अच्छे से वर्णन किया गया था।
और आगे अभी हम कुछ टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, उसमें हम हमें समझ में आ जाएगा। तो कुछ पॉइंट्स हैं उद्देश्य प्रस्ताव के इस प्रकार। इसमें कहा गया कि यह संविधान सभा भारत को एक स्वतंत्र संप्रभु गणराज्य घोषित करती है तथा भविष्य के प्रशासन को चलाने के लिए एक संविधान के निर्माण की घोषणा करती है। उद्देश्य प्रस्ताव के तहत संविधान सभा ने ये कहा कि जो भारत है वो पूरी तरह स्वतंत्र है, उसके ऊपर कोई भी देश नहीं है, वो अपने निर्णय खुद ले सकता है। और भविष्य के प्रशासन या एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए हम संविधान के निर्माण की घोषणा करते हैं। और दूसरी इस, इस उद्देश्य प्रस्ताव में बात की गई भारतीय क्षेत्रों की, तो इसमें कहा गया कि जो ब्रिटिश भारत में शामिल अभी जो क्षेत्र हैं और राज्य भारतीय राज्यों में जो शामिल क्षेत्र हैं और भारत के बाहर इस प्रकार के सभी क्षेत्र, जैसे कि अंडमान निकोबार हो गया, जो भारत के बाहर इस प्रकार के क्षेत्र हैं बट वो हमारे में ही हैं। और ऐसे भी क्षेत्र जो भारतीय राज्य में शामिल होना चाहेंगे, जैसे कि जम्मू कश्मीर ने बाद में शामिल होना चाहा, वो भारतीय संघ का हिस्सा होंगे। ये इस उद्देश्य प्रस्ताव में कहा गया। और जो इन ये क्षेत्र हैं, इन इनकी सीमाओं का निर्धारण संविधान सभा द्वारा किया जाएगा और जो नियम बनाए जाएंगे उन्हीं के आधार पर ऊपर के जो क्षेत्र हैं उनका प्रशासन किया जाएगा। मतलब जो शक्तियाँ केंद्र के पास रहेंगी नियमों के अनुसार वो केंद्र में रहेंगी और बाकी राज्यों को जो शक्तियाँ दी जाएगी उसका वो प्रयोग कर सकते हैं। और इस उद्देश्य प्रस्ताव में ये भी कहा गया कुछ जो संप्रभु स्वतंत्र भारत की सभी शक्तियाँ हैं और जितने भी अधिकार हैं और जो भारत की सरकार वगैरह है उन सभी का जो स्रोत होगी वो भारत की जनता होगी। मतलब भारत की जनता के आधार, भारत की जनता द्वारा ही सरकार बनेगी और सभी शक्ति का स्रोत भारत की जनता होगी। इसमें यह भी कहा गया कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्वतंत्रता, न्याय इत्यादि की स्वतंत्रता तथा लोक नैतिकता की स्थापना की जाएगी। मतलब ओवरऑल आप कह सकते हो कि जो उद्देश्य प्रस्ताव है वो संविधान निर्माताओं को बता रहा है कि हमारा संविधान कैसा होना चाहिए। उसने बता दिया कि जितनी भी शक्ति होगी भारत की वो भारत उस, उसका जो स्रोत होगी वो होगा भारत की जनता, और जितनी भी स्वतंत्रता वगैरह होगी उसकी स्थापना की जाएगी, लोक नैतिकता की स्थापना की जाएगी। ये एक मार्गदर्शन दे रहा है। और इसमें ये भी कहा गया कि अल्पसंख्यकों, जनजातीय लोगों और पिछड़े वर्गों या कमज़ोर लोगों को पर्याप्त सुरक्षा प्रदान की जाएगी। संघ की एकता को अक्षुण्ण बनाए रखा जाएगा, मतलब संघ की एकता को पूरी तरह बनाए रखा जाएगा और भारत देश को सुरक्षा प्रदान की जाएगी, चाहे वो वायु सुरक्षा हो, जल सुरक्षा हो, मतलब पूरी तरह भारत की सुरक्षा की जाएगी। इस तरह से हमें संविधान बनाना है। और इसमें ये भी बात हुई कि भारत जो होगा उसको, भारत को विश्व में उसका स्थान दिलाया जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं ना, प्राचीन भारत का महत्व बहुत ज़्यादा था, मध्यकालीन भारत का महत्व बहुत ज़्यादा था, बट आधुनिक भारत में क्या हुआ कि उसका महत्व कम हो गया। बट आधुनिक भारत को भी विश्व में उसका स्थान दिलाया जाएगा और विश्व शांति को बढ़ावा दिया जाएगा। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा परिवर्तन। अब क्या हुआ कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पास किया गया, जिसे माउंट माउंट बैटन योजना के तहत भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस पारित किया गया, जिसके कारण भारत का क्या हुआ, विभाजन। और विभाजन के बाद विभाजन के बाद संविधान सभा में तीन तीन परिवर्तन आए, जिनको अभी हमें पढ़ना है। तो ये तीन परिवर्तन क्या थे, इनको अच्छे से हम समझ लेते हैं। तो पहला परिवर्तन आया कि जो सभा थी उसको पूरी तरह संप्रभु निकाय बनाया गया। संप्रभु निकाय का मतलब कि जो ये सभा है वो पूरी तरह आज़ाद है, वो कोई सा भी कानून बना सकती है, कैसा भी संविधान बना सकती है। वो चाहे तो ब्रिटिश संविधान को या ब्रिटिश कानूनों को जो कि भारत के ऊपर लागू हैं उनको ख़त्म करके कोई और कानून बना सकती है, कोई सी भी व्यवस्था भारत के लिए चूज़ कर सकती है। अब क्योंकि वो सभा जो थी वो पूरी तरह संप्रभु थी, मतलब स्वतंत्र थी। और दूसरा परिवर्तन आया, संविधान सभा एक विधायिका भी बन गई। विधायिका जैसे कि आप जानते हो विधान पालिका संसद, तो अब संसद का भी काम वो करने लगी। जैसे कि उसके दो काम हो गए अब, पहला काम था संविधान बनाना और दूसरा काम था आम कानून लागू करना, क्योंकि जब तक संविधान नहीं बनेगा तब भी तब तक भी तो देश को कंट्रोल करना है, उसके लिए हमें आम कानूनों की ज़रूरत पड़ती, जिसको कि संविधान सभा ने लागू कराया। जब बैठक संविधान सभा के रूप में होती थी तब अध्यक्ष होते थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और जब बैठक विधायिका के रूप में होती थी तो अध्यक्ष होते थे जी वी मावलंकर। इनको याद कर लेना, ये सारे पॉइंट्स आप हो सके तो लिखते जाओ वन बाय वन, ये नोट्स आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। थर्ड पॉइंट है, जो तीसरा चेंज आया, ती, जो तीसरा परिवर्तन था वो था भारतीय संविधान सभा की कुल सदस्य संख्या अब दो सौ निन्यानवे रह गई, क्योंकि मुस्लिम लीग पाकिस्तान में चली गई थी, है ना, उन्होंने पाकिस्तान की मांग की और पाकिस्तान के लिए एक अलग सभा बन गई। अब इसलिए अब दो सौ निन्यानवे ही सदस्य रह गए, कुल सदस्य संख्या दो सौ निन्यानवे रह गई भारतीय संविधान सभा की। और भारतीय प्रांतों की संख्या जो दो सौ छियानवे थी अब वो दो सौ उनतीस कर दी गई, और देसी रियासतों की जो संख्या तिरानवे थी उनको सत्तर कर दिया गया। कुछ अन्य कार्य भी संविधान सभा ने किए, तो ये ये इस प्रकार हैं। संविधान सभा ने क्या किया एक कार्य कि मई उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन किया, मतलब वो भारत को उन्होंने शामिल करवाया। राष्ट्रमंडल राष्ट्रमंडल वो है जैसे कि आपने देखा होगा कि ब्रिटिशों ने कई देशों पर कई देशों पर राज किया है, कई देशों को गुलाम बनाया है। तो राष्ट्रमंडल में वही सारे उन सभी देशों का एक संगठन है और वो संगठन आपस में शांति वगैरह के लिए समझौते वगैरह करते रहते हैं। तो राष्ट्रमंडल वो संगठन है जिसमें भारत ने हिस्सा लिया मई उन्नीस सौ उनचास में।
बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया संविधान सभा ने। 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान जनगण मन और 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को अपनाया और 24 जनवरी 1950 को राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति के रूप में भी चुना गया, पहले राष्ट्रपति भारत के। और इस संविधान को बनाने में कितना समय लगा, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है समितियों से संबंधित है, जिसको आप नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट्स में देख सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आपको चैनल अच्छा लगा हो, अगर वीडियो अच्छी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मेरी वीडियो की मिल जाए। और मैं नेक्स्ट वीडियोस में आपको इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर दूंगा और इसका नेक्स्ट पार्ट आप ज़रूर देखना।